क्या आप बड़े सपने देखते हैं? आमतौर पर जिन लोगों के सपने बड़े होते हैं, वो बहुत बिजी रहते हैं। उनके पास रोज काम करने की लिस्ट लंबी होती है। उनके पास सांस लेने तक की फुर्सत नहीं होती है। लेकिन ऐसा करना क्या आपके गोल्स के लिए सही है? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम 18 minutes book summary share कर रहे हैं, जिनमें आप जानेंगे कि कैसे आप 18 मिनट का ब्रेक लेकर अपने आप को क्रिएटिव बना सकते हो, कैसे आप एनर्जी फील कर सकते हो। तो आइए शुरू करते हैं 18 minutes book. अगर आप हमेशा टायर्ड फील करेंगे तो आप में किसी काम को जल्दी खत्म करने की एनर्जी नहीं बचेगी और आप क्रिएटिव भी नहीं रह पाएंगे। इसके लिए आपको एक ऐसे सिस्टम की जरूरत पड़ेगी जो सच में काम करती है। ये बुक आपको महत्वपूर्ण चीजों पर FOCUS करना और अपने काम को कैसे करना है वो सिखाएगी। इस बुक में आप अपनी लाइफ को संगठित करना सीखेंगे और आप ये महसूस करेंगे कि कभी कभी आपको रुककर अपने लाइफ की स्ट्रेटेजी के बारे में दोबारा सोचना चाहिए ताकि आप बेहतर बन सके। इस बुक में चार ऐसे एलिमेंट्स बताए गए हैं जिन पर आपको FOCUS करना होगा। आपको हमेशा चार एलिमेंट्स पर FOCUS रखना है। पहला एलिमेंट है, आपको पानी ताकत के बारे में पता होना चाहिए और इसमें मास्टर बन जाने तक खुद को इंप्रूव कीजिए। जब आप उस बात पर अपना FOCUS रखते हैं जिसमें आप बेस्ट है तो आपके जीतने के चांस ज्यादा रहते हैं। दूसरा एलिमेंट है, अपनी कमजोरियों से भागिए नहीं बल्कि उसे अपनाइए। इस कमजोरी से फायदा उठाने की कोशिश कीजिए। अगर लोगों को पता चलेगा कि आपको अपनी कमजोरियों से कोई तकलीफ नहीं है तो आपको कोई हरा नहीं पाएगा। तीसरा एलिमेंट, अगर आप में कुछ बात है जो सबसे यूनिक, सबसे अलग है तो उसे चेंज मत कीजिए। दुनिया से अलग और डिफरेंट होना बड़ी बात होती है। जब आप वही करते हैं जिसे पूरी दुनिया फॉलो कर रही है तो आप इस प्रतियोगिता में शायद ही जीत पाएंगे। इसलिए आप में जो बात अलग है उसे एक एडवांटेज की तरह लीजिए और उसका फायदा उठाइए। चौथा एलिमेंट है अपनी लाइफ का पैशन ढूंढना। जब आप आने वाले साल की प्लानिंग शुरू करेंगे तो आप FOCUS अपनी इच्छा पर रखें, न कि उन चीजों में जिससे आप पैसे बनाते हैं। आपका पैशन ही एक ऐसी चीज होनी चाहिए जिसे आप हमेशा कर सके और उसे करने के लिए कुछ सोचना ना पड़े। 18 minutes book के कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट इस प्रकार है। आगे बढ़ने की होड़ को कम करना। हम सब अपनी गलतियों को मानने से डरते हैं। कुछ लोग जब किसी प्रोजेक्ट को शुरू करते हैं तो फुल स्पीड में काम करते हैं। वो सोचते हैं कि ऐसा करने से उन्हें जल्दी सक्सेस मिल जाएगी।
लेकिन कभी कभी रुककर, सांस लेकर और फिर अपने प्लान के बारे में दोबारा सोचना चाहिए। जब भी आपको लगे कि आप कुछ गलत कर रहे हैं तो आपको कुछ देर के लिए खुद को स्लो कर लेना चाहिए। अगर आप एक बहस या झगड़े में फंसे हैं और आपको लग रहा है कि शायद आप गलत साइड खड़े हैं तो अपनी स्पीड को धीमा करके ध्यान से सोचना चाहिए कि आगे क्या कहना है। आपको कहाँ पहुँचना है। यदि हम अपने फैसलों के बारे में बात करें तो हमें लगता है कि हमारा कंट्रोल हमारे हाथ में है, पर आप गलत है। अक्सर किसी ट्रिगर पर जब आप बिना सोचे झट से रिएक्ट करते हैं, उसकी वजह से आप इन नतीजों पर पहुँचते हैं। आपको अपना FOCUS बदलना होगा। लाइफ के ट्रिगर को हमारे नतीजों को कंट्रोल करने के बजाय आपको खुद ही अपने नतीजों को कंट्रोल करना होगा। आप ऐसा तभी कर पाएँगे जब आप ये सोच लेंगे कि आपको क्या नतीजा चाहिए। फिर आपको स्लो हो जाना है और वैसा रिएक्शन ढूंढना चाहिए जो गारंटी देगी कि आपने जैसा सोचा है, वही नतीजा निकलेगा और आपको मनचाही सफलता मिलेगी। क्या करना है डिसाइड कीजिए। क्या आपको वो वक्त याद है जब आपके पास करने के लिए बहुत सारे काम होते थे लेकिन आपको पता ही नहीं था कि स्टार्ट कहाँ से करना है? हम सभी को इससे गुजरना पड़ता है। हमें लगता है कि किसी काम को ज्यादा करने से हम ज्यादा प्रोडक्टिव होंगे, लेकिन हकीकत में ये ठीक इससे उल्टा है। अगर आपकी लिस्ट में करने के लिए 20 काम है तो आप थक जाएँगे और हार्ड वर्क करने के बजाय आप बस रुक जाएँगे। हर साल आपका FOCUS पाँच चीजों पर होना चाहिए, जिसमें तीन गोल अपने काम के लिए और दो अपनी पर्सनल लाइफ के लिए होंगे। इसलिए जब आप अपने टू डू लिस्ट बनाएँगे, उसमें सिर्फ वो पाँच चीजें लिखिए जिनमें आपका FOCUS रहता है। अपना डेली रूटीन तैयार कीजिए। क्या आपको एक दिन में सब कुछ करने का टाइम मिल जाता है? बेशक नहीं। सब लोग शिकायत करते हैं कि उनके पास टाइम की कमी है और यही प्रॉब्लम है। आपको एक रूटीन बनानी पड़ेगी। ये है 18 minutes टेक्निक। सबसे पहले हर सुबह अपने टू डू लिस्ट के प्लानिंग के लिए पांच मिनट लगाइए। याद रखिए, आपको वही लिखने हैं जो आपकी पांच कैटेगरी में फिट बैठते हो। फिर हर घंटे आपको एक मिनट के लिए अपनी प्रोडक्टिविटी चेक करनी है और देखना चाहिए कि आप कैसे और इंप्रूव कर सकते हैं। सबसे लास्ट स्टेप है हर रोज दिन के आखिर में पांच मिनट के लिए ये रिव्यू करना कि आपका दिन कैसे बीता। आप ये पूछ सकते हैं कि आपने दिन भर में क्या सीखा, आपको कौन सी बात में इंप्रूव करना है। दोस्तों, 18 minutes book summary आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं।